तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपका cuet खराब गया हो या फिर अगर आपका cuet ना हुआ हो या फिर अगर आपका cuet अच्छा भी गया हो। देखो यार, इस साल के जो भी लेवल रहे हैं, मैंने काफ़ी सारे बच्चों से बात करी है जो कि cuet का एग्जाम इस साल दे रहे हैं। मैंने सबके पर्सपेक्टिव को जाना, ठीक है। सबसे पहली बात यह है यार, सबसे मेजर बात यह है कि more of the students are more concentrated on the north of college. आपको पता है एवरी वन गिव cuet और सबके ड्रीम में डी यू, जे एन यू ये सारी चीज़ें ही होती है। जनरल केस बता रहा हूँ। उस केस में क्या है ना, because of the possibilities too low. लेकिन मैं एक चीज़ बता देता हूँ, it is not as low, ठीक है। लोगों को क्या लग रहा है कि उनको डी यू मिलेगा या नहीं मिलेगा, जे एन यू मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसमें वो लोग कंफ्यूज है। और वो सिर्फ इसलिए हैं क्योंकि आप लोगों के सामने दिखा है कि इस बार cuet भरने वाले लोग 16 लाख है, but you are considering yourself lower than those 16 lakh people. देखो यार, ऑनेस्टली जेन्युइनली बताऊं मैं, ठीक है, मैंने बहुत बच्चों से बात करी है, मैंने पूरा ट्रैक रखा है। ग्राउंड लेवल पे आएंगे ना, ग्राउंड रियलिटी की बात करेंगे ना, बहुत ही कम प्रोबेबिलिटी में ऐसे बच्चे जिन्होंने cuet के लिए एक्चुअली preparation की है from the starting to end. बहुत कम बच्चे हैं, लिमिटेड बच्चे हैं, और उनकी संख्या 10,000 से भी कम है। तो 10,000 बच्चे से भी कम है जिन्होंने प्रैक्टिस करी थी। अगर तुम ऐसे जिसने पूरी प्रैक्टिस करी थी cuet की और उसके बाद तुमने दिया है तो बहुत अच्छी है, ठीक है। अप्रॉक्स 75% ऐसे बच्चे होते हैं जो कि cuet को एज अ सेकंड ऑप्शन देते हैं, ठीक है। तो वो लोग उतना ज्यादा उसके लिए नहीं रहते। लेकिन मैं आपको बता देता हूं जो cuet को एज अ फर्स्ट ऑप्शन देते हैं, ठीक है, वही क्लियर कर पाते हैं वो कॉलेजेस जैसे डी यू, जे एन यू और जो भी तुम्हारे ड्रीम कॉलेजेस होते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में। काफी लोग जो कि बीटेक के लिए इसको देख रहे हैं यार, you will get your desired college, इसकी गारंटी मैं लेता हूं, whatever score you get, because the major major people that are giving these exam are from commerce and arts. जो इंजीनियरिंग वाले बच्चे हैं, बीटेक वाले बच्चे हैं, उनके लिए चीजें ऑलरेडी सॉर्टेड है because competition is heavily low, too low नहीं हेवीली लो, समझे। देखो लेवल की बात करते हैं, जिन्होंने एग्जाम दे दिया उनको पता होगा, level was moderate, it was not tough and it was not very easy. मैं ये भी नहीं कहूंगा कि कुछ था ही नहीं भाई, हलवा था, ऐसा नहीं है। It was moderate. But if we talk about the probability of answering question, अगर वो मॉडरेट तुम्हारे लिए है तो वो मॉडरेट सबके लिए है, ठीक है। तो ऐसा मत समझो कि किसी ने एक वेल preparation किया होगा वो स्कोर नहीं कर पाएगा, वो करेगा, लेकिन जिसने preparation नहीं किया वो स्कोर कर लेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। अगर तुमने मॉडरेटली प्रिपेयर करके एक अच्छा डिसेंट स्कोर करा, you will get your mark. सबसे पहली बात है कि Cutoff को लेके, जिसपे कि हम लोग आगे जाएंगे, लेकिन उससे पहले ये जान लो। So before moving ahead in this video, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप सभी लोगों को अभी बेस्ट पॉसिबल डिस्काउंट मिल रहा है on Unacademy subscription which is up to 50% using the code PDNS10। साथ ही मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए जितने भी प्रिंटेड मॉक टेस्ट हैं वो भी लॉन्च हो चुके हैं और उसको आप एक्सेस कर सकते हो through subscription above 9 months. And the major thing is that, the important thing is that कि आपको आपके स्क्रीन पे बहुत सारे फ्री मॉक्स दिख रहे होंगे जो कि आपके जो हैं प्लस मॉक्स है, इसमें एक आध दो है भाई, बाकी सारे के सारे फ्री है। तो अगर तुम किसी भी तरह के लॉ एग्जाम की preparation कर रहे हो, कैट, एलेट, किसी की भी, तो तुम इन मॉक टेस्ट को यूज करके, फ्री मॉक टेस्ट को यूज करके अपने एग्जाम की preparation को और भी एक लेवल, दो लेवल, दस लेवल अप कर सकते हो यार, है ना।
और क्योंकि अभी तुम्हारा इतना ज़्यादा डिस्काउंट चल रहा है अप टू 50% का, तो आपके लिए CLAT 2024 एस्पिरेंट्स के लिए इतने सारे बैचेस जो हैं best batches with the top educators launch हो रखे हैं, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो। साथ ही में जितने भी ऐसे स्टूडेंट हो कि जो कि डीयू को टारगेट कर रहे हो और पीजी के लिए देख रहे हैं, आप सभी लोगों को, आप सभी लोगों के लिए एक स्पेशल बैच, क्योंकि यार हम लोगों का मेन मकसद होता है हम लोग हर एक को कवर अप करें और इस वजह से हम आपको भी कवर अप कर रहे हैं। तो ये जो है ये आपके लिए बैच लॉन्च हुआ है जिसको कि आप एक्सेस कर सकते हो। मैं आपको दोबारा बता देता हूं कि ये जो आपका सब्सक्रिप्शन का ऑफर है ये बहुत ही लिमिटेड टाइम के लिए है। आप इसको जल्दी से जल्दी ग्रैब कर लो, क्योंकि up to 50% is a very rare thing on Unacademy, जो कि अभी आपको मिल रहा है using the code PDNS10। All links are given in description box below. जाओ फटाफट उठा लो भैया और अपना चिल सिन कर लो, ठीक है। चलो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। अगर बात करें Cutoff की, तो जितने भी हमारे कॉलेजेस हैं ना, उनका Cutoff जो है यार, आप लोग ये रखो कि 800 में अगर हम लोग 800 में अगर लेके चलते हैं तो 750 प्लस 700 प्लस पे भी आपको एक डिसेंट कॉलेज मिल जाता है, ठीक है। सिंपल सी बात है, जितने ज्यादा बच्चे आएंगे उतने ज्यादा Cutoff इंक्रीज होगा। Because of the, because of the increase of that amount of student the Cutoff has already gotten higher, ठीक है, वो थोड़ा बढ़ चुका है, we can't deny that. But yes, अगर हम लोग पास्ट रिकॉर्ड के हिसाब से Cutoff देखेंगे, जो कि काफी यूट्यूबर्स क्लेम कर रहे हैं, it will not be like that. Past record के हिसाब से आप इस साल का Cutoff नहीं देख सकते हो। इस साल का Cutoff will be quite नहीं, वेरी डिफरेंट। तो मैं आपको ये चीज बहुत ही अच्छे से क्लियर कर देना चाहता हूं कि इस साल का Cutoff will be very different from the past. And अगर तुमने एक डिसेंट स्कोर करा है तो चिल मार के बैठ जाओ, आपका रिजल्ट जो है यार, पहले आंसर की आ जाएगी आपकी 10 तारीख तक एक्सपेक्टेड है कि सारे एग्जाम्स खत्म किए जाएंगे। आपका आंसर की आ रहा होगा अराउंड, अ, 14 या 15 या 16 तारीख तक, और 14 15 16 के बीच में आपका आंसर की आएगा। After that you will recheck it, और 6 से 7 दिन के अंदर, मतलब बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो क्लेम करते हैं कि मेरा आंसर सही है लेकिन इसमें गलत हो रखा है, तो इस केस में जितने भी बच्चे हैं उन लोगों के लिए जो क्लेमिंग होती है उसको 7-8 दिन में कवर अप करके you will get your result by June end. ऐसा रखो कि जून एंड से पहले तुम्हारा सभी का रिजल्ट आ रखा होगा, तो उसका टेंशन मत लो। जितने भी बच्चे जिनका कंपार्ट था, प्लीज cuet को ड्रॉप आउट मत करना, cuet दे देना, क्योंकि तुम्हारा काउंसलिंग होते होते तुम्हारे सारे के सारे रिजल्ट जो है सीबीएसई वाले आ चुके होंगे, and you can easily go to college without wasting a single year. तो ये गलती मत करना, ठीक है। मैंने आपके लिए, I hope कि मैंने आपके लिए थोड़ा सा स्ट्रेस्ड आउट किया, मतलब आपका स्ट्रेस खत्म किया हो, स्ट्रेस्ड आउट ना किया हो। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। रितुरा भैया signing off, bye bye, take care, peace, जय हिंद, वंदे मातरम।